नमस्कार दोस्तों, truck talks के इस नए एपिसोड में आप सभी का स्वागत है। आज की वीडियो में हम देखने वाले हैं आयशर की प्रो 2090 BS6 इस गाड़ी के बारे में। तो बिना कोई देर गवाए चलिए वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों ये रही आयशर की BS6 compliant 2090 यानी कि 2090। दोस्तों इस गाड़ी का GVW यानी कि ग्रॉस व्हीकल वेट है 8990 किलो और इस गाड़ी का पेलोड कैपेसिटी है साढ़े पाँच टन। दोस्तों आइए इस वीडियो में इस गाड़ी के बारे में अधिक जानकारी प्राप्त करते हैं। दोस्तों आयशर की BS6 compliant 2000 series में आने वाली सभी गाड़ियों का केबिन एक डुअल पैनल का केबिन है जो व्हीकल क्रैश टेस्ट को पास करता है। उसी के साथ साथ इस गाड़ियों में अधिक मजबूत और स्ट्रॉन्ग डोमेक्स 650 चैसिस लगाई गई है जो इस गाड़ी को अधिक मजबूत बना देती है। सबसे पहले जानते हैं इस गाड़ी की प्राइस रेंज के बारे में। दोस्तों इस गाड़ी की प्राइस रेंज जो है वो है 17 से 18 लाख रुपए के बीच में स्थित है। दोस्तों अगर आप मुंबई, ठाणे और नवी मुंबई के इलाके से हो और इस गाड़ी के बारे में अधिक जानकारी प्राप्त करना चाहते हो तो नीचे आ रहे इन नंबर्स पर संपर्क करके आप इस गाड़ी के बारे में अधिक जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। आइए जानते हैं आयशर की 2090 के टेक्निकल स्पेसिफिकेशंस के बारे में। इंजन की बात करें तो इस गाड़ी में लगा है आयशर का E four seventy four four cylinder inline 3 litre का turbocharge intercooled diesel BS6 engine. ये इंजन इस गाड़ी को मैक्सिमम पावर देता है 120 HP की 3200 RPM पे और 350 न्यूटन मीटर का टॉर्क 1200 से 2500 के RPM पे। दोस्तों इस इंजन को BS6 compliant बनाता है इसके यूटेक 6 प्लेटफॉर्म पर बेस्ड EATS यानी कि एग्जॉस्ट आफ्टर ट्रीटमेंट सिस्टम, जिसमें DOC यानी कि डीजल ऑक्सीडेशन कैटलिस्ट, DPF यानी कि डीजल पार्टिकुलेट फिल्टर, SCR यानी कि सिलेक्टिव कैटालिटिक रिडक्शन और ASC यानी कि अमोनिया स्लिप कैटलिस्ट की प्रणाली इस्तेमाल की गई है। गियरबॉक्स की बात करें तो 2090 में आयशर का three five M five R five speed manual gearbox 310 millimetre diameter के single plate dry friction type clutch के साथ दिया गया है, जो इस गाड़ी को 26 टके की ग्रेडेबिलिटी यानी कि चढ़ाई लांघने की क्षमता प्रदान करता है। SUSPENSION की बात करें तो इस गाड़ी में आगे और पीछे वाले एक्सल्स पर semi elliptical leaf spring type suspension shock absorbers के साथ दिया गया है। दोस्तों ये एक ग्रीस फ्री SUSPENSION है जो इस गाड़ी के मेंटेनेंस को कम से कम रखता है। ब्रेक्स की बात करें तो इस गाड़ी में hydraulic brakes with vacuum assisted exhaust brakes भी दिए गए हैं। दोस्तों एग्जॉस्ट ब्रेक्स किस प्रकार काम करते हैं ये चीज अगर आपको जाननी हो तो उस पर हमने एक डिटेल्ड वीडियो बनाई है। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी तो उसकी लिंक मैं आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। आइए जानते हैं आयशर की 2090 के वजन और आयाम यानी कि वेट्स एंड डायमेंशंस के बारे में। इस गाड़ी का GVW यानी कि ग्रॉस व्हीकल वेट है 8990 किलो का और इसका पेलोड कैपेसिटी है 5400 किलो। ये गाड़ी आपको दो व्हील बेस ऑप्शंस में अवेलेबल है, वो है 3370 मिलीमीटर्स और 3770 मिलीमीटर्स। डाले की लंबाई यानी कि डेकलेंथ की बात करें तो 3370 मिलीमीटर वेरिएंट के डेकलेंथ की लंबाई है 14.2 फीट और 3770 मिलीमीटर्स व्हील बेस के डेकलेंथ की लंबाई है 16.2 फीट। इस गाड़ी में आपको CBC यानी कि केबिन विद चेसिस और HSD यानी कि हाई साइड डेक वेरिएंट्स उपलब्ध है। आप आपके एप्लीकेशन के अनुसार इन दोनों में से एक चूज कर सकते हैं।
इस गाड़ी का ग्राउंड क्लियरेंस है 195 मिलीमीटर्स का। फ्यूल टैंक की बात करें तो इस गाड़ी में आपको एंटी करोसिव पॉलीमर मटेरियल से बना हुआ 190 लीटर का फ्यूल टैंक दिया गया है, जिसमें जंग नहीं लगता। इस गाड़ी में 19 लीटर का एड ब्लू डीईएफ यानी कि डीजल एग्जॉस्ट फ्लूइड का टैंक दिया गया है। टायर साइज की बात करें तो इस गाड़ी में आपको सात पचास सोलह के सोलह प्लाई रेटिंग के सोलह इंच के टायर्स दिए गए हैं। दोस्तों आयशर की बीस नब्बे पर आपको दो साल या अनलिमिटेड किलोमीटर्स की वारंटी गाड़ी पर मिलती है और तीन साल या अनलिमिटेड किलोमीटर्स की वारंटी इसके इंजन और गियरबॉक्स पर मिलती है। दोस्तों ये गाड़ी बी एस सिक्स engine के साथ हाल ही में लॉन्च की गई है, तो इसके माइलेज के बारे में मेरे पास कोई भी डिटेल्स अवेलेबल नहीं है, लेकिन फिर भी मेरे हिसाब से जो इसका Expected Mileage होगा मैं वो नीचे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, आप वहां जाके वो पढ़ सकते हैं। दोस्तों जैसे ही ये गाड़ी हमारे नज़दीकी डीलरशिप्स में अवेलेबल हो जाएगी, मैं इसके प्राइस, माइलेज और डिटेल स्पेसिफिकेशन के साथ एक वीडियो लेकर आप तक जरूर आऊंगा। आइए जानते हैं इस गाड़ी की कुछ खास खूबियों के बारे में। दोस्तों इस गाड़ी में आयशर के नए 2000 सीरीज वाला पेगासस थीम पर बेस्ड कैबिन इस्तेमाल किया गया है, जिसमें आगे की ओर ईगल आई स्टाइल्ड एलईडी डीआरएल्स दिए गए हैं, जो कि काफी खूबसूरत दिखते हैं। और इसका कैबिन सीईडी यानी कि कैथोड इलेक्ट्रोड डिपोजिशन तकनीक से पेंट किया गया कैबिन है, जो इस गाड़ी के कैबिन को जंग लगने से बचाता है। और ये कैबिन ड्राइवर प्लस टू के सीटिंग कैपेसिटी के साथ आने वाला एक टिल्टेबल कैबिन है, ताकि गाड़ी के सर्विस करते वक्त इंजन में काम करने के लिए आसानी हो। दोस्तों ये कैबिन काफी कंफर्टेबल और लग्जरियस है। उसी के साथ साथ इसमें एर्गोनॉमिक डैशबोर्ड दिया गया है, ताकि ड्राइवर गाड़ी के सभी कंट्रोल सीट पर बैठे आराम से एक्सेस कर सकता है। इस केबिन में आगे की ओर बड़ी विंडस्क्रीन दी गई है ताकि ड्राइवर की विजिबिलिटी अच्छी हो, और इसमें अच्छी विजिबिलिटी के ORVMs यानी कि आउटसाइड रियर व्यू मिरर्स भी दिए गए हैं। ड्राइवर कंफर्ट को ध्यान में रखते हुए इस गाड़ी में tilt and telescopic adjustable power steering और एडजस्टेबल ड्राइवर सीट दी गई है। और दोस्तों सुकून से गाड़ी चलाने के लिए इसमें four stage high speed blower के साथ साथ म्यूजिक सिस्टम भी दी गई है, जिसमें यूएसबी, पेनड्राइव, ऑक्स और एफएम के फीचर्स दिए गए हैं। दोस्तों टेक्नोलॉजी की बात करें तो इस गाड़ी में आयशर की एम बूस्टर प्लस टेक्नोलॉजी इस्तेमाल की गई है, जिसमें पावर और इको मोड्स होते हैं। दोस्तों पावर मोड तब दबाया जाता है जब गाड़ी में 100% यानी कि फुल पेलोड हो, और इको मोड तब दबाया जाता है जब गाड़ी में 50% यानी कि आधा पेलोड हो। दोस्तों इन मोड्स के इस्तेमाल से गाड़ी अच्छी फ्यूल एफिशिएंसी डिलीवर करती है। और इस गाड़ी में digital plus analogue instrument cluster IDIS यानी कि इंटेलिजेंट ड्राइवर इंफॉर्मेशन सिस्टम और आयशर की फ्यूल कोचिंग सिस्टम के साथ दिया गया है। और दोस्तों इस गाड़ी में क्रूज कंट्रोल का फीचर भी दिया गया है, जो मेरा सबसे फेवरेट फीचर है। दोस्तों क्रूज कंट्रोल जब गाड़ी लॉन्ग जर्नी पर जाती है तब ड्राइवर को जब गाड़ी कांस्टेंट स्पीड पर चलानी होती है तब क्रूज कंट्रोल का फीचर काम करता है। उसी के साथ साथ इस गाड़ी में mobile charging socket, sun visors, interior lights, adjustable driver seat, tilt and telescopic adjustable power steering, ढेर सारी यूटिलिटी स्टोरेज स्पेसेस और ग्लो बॉक्स के साथ बहुत सारे फीचर्स दिए गए हैं। दोस्तों सच में आयशर का ये 2000 सीरीज वाला कैबिन मेरे हिसाब से काफी कंफर्टेबल और लग्जरियस कैबिन है।
Video को एंड करने से पहले आइए जानते हैं इस गाड़ी के एप्लीकेशंस यानी कि इसे आप कहाँ कहाँ इस्तेमाल कर सकते हैं उस चीज़ के बारे में। दोस्तों, इस गाड़ी को आप इंटरसिटी, सिटी और हाईवे एप्लीकेशंस के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं, जैसे कि industrial goods, fisheries, logistics, cement bags, green bags, e commerce, FMCG, mild steel container, refrigerated container, milk transportation, parcel courier, water bottles, auto components, fruits and vegetables, market load और इत्यादि कई सारे एप्लीकेशंस में आप इस गाड़ी को इस्तेमाल कर सकते हैं। तो truck talks देखने वाले मेरे सभी प्रिय दोस्तों, कैसी लगी आपको आइशर की B S six compliant pro बीस नब्बे, मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर बताना। दोस्तों, कमर्शियल व्हीकल से जुड़ी हुई हर नई न्यूज़ और टेक्निकल इन्फॉर्मेशन के लिए आप हमें Instagram पर truck talks Official के पेज पर फॉलो कर सकते हैं। वहाँ पर हम डेली अपडेट्स और न्यूज़ डालते रहते हैं। दोस्तों, कैसी लगी आइशर की बीस नब्बे, मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना और वीडियो का लाइक बटन भी दबा दीजिएगा। मैं मिलता हूँ आपको ऐसी किसी गाड़ी के साथ अगली वीडियो में। तब तक के लिए देखते रहिए AAA Diecast and Vlogs Truck Talks, spreading all the love about trucks. जय हिंद।